एपल विजनस का उसके जो डिसगाइज में ये सब कर रहा था उस पूरी गैंग के 18 से 20 लोग अरेस्ट किये हैं और आने वाले दिनों में और भी गृफतारियां करेंगे देखे पिछले कुछ समय से हम लोग गंधीर प्रयास कर रहे हैं शिम्ला जी ना में जो ड्रग पैडलिंग एक्टिविटीज में लोग सलिप्त हैं और नशे के कारोबार को एक चैलेंज के फॉर्म में हमारे डिस्टिक में प्रेट करना चाहते हैं उनके विरुद पिछले 18 महेनों में अमने लगातार एक इंपक्ट को लेक्शन लिया है मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि शिम्ला डिस्टिक पुलिस में लगभग एक हजार से ज्यादा लोगों को अभी पिछले किसमय में लगतार किया है और शाड़े च्छे सो 650 से ज्यादा की कुछ यह वो अतरच किये हैं और बहुत सारे इंटरस्टेट जो ड्रग पैडलर्स हैं जो ड्रग पैडलिंग एक्टिविटीज में स्लिप पाए गए हैं इनको इफ्टार किया जा रहा है उनकी प्रॉपर्टीज की इंवेस्टिकेशन हम कर रहे हैं और इसी दिशा में अभी पिछले कुछ समय में हमारे जो सब्डिविजन रोडू है और सब्डिविजन ठ्योग है वहां पर एक वेर्फी जिसका नाम शशी नेगी है जिसको अपना नाम शाही मात्मा रखा हुआ था और एक शाही मात्मा ग्यांग बनाई थी उन उस वेक्ति को गर्वतार किया है और यह एक बड़े पैमाने पर एक और्गेनाइज क्राइम को जो है वो एक्टिविटी में इंवाल्व था उसको इंजाम दे रहा था अभी कुल मिलाकर जो इंविस्टिकेशन में जो चीजें सामने आई हैं यह ए ट्रांजेक्शन्स ए पैमेंट्स और वटसैप बगरा का काफी उज़ करता था और इंविस्टिकेशन में यह भी आया है कि यह बहुत सारे जो नाजवान है इसने अपने और्गनाइज गैंग में जो है उसका एसोसीट बने हुए थे और हमने जो है इन्विस्टिकेशन में यह भी पाया है कि यह एपल विजनस का जो उसकी जो डिस्गाइज में यह सब कर रहा था और यह बहुत बड़ी कामयावी पुलिस के हाथ लगी है जिसमें अभी तक हमने इस पूरी गैंग के 18 से 20 लोग अरेस्ट हिये हैं और आने वाले दिनों में और भी गृफ्तारियां करेंगे आमरा यह प्रयास है कि जो इस प्रकार के जो इलिगल एक्टिविटीज और निभरियस एक्टिविटीज में शिम्ला डिस्टिक में जो लोग इंवाल्व हैं उनके खिलाब हम ठोस का आरवाई करें और इस दिशा में यह कह सकता हूं कि हमको अच्छी काम्याबियां अच्छी सखलता हैं मिल रही हैं और जो सप्लाई चेन है उसको तो में हम आपको काफी एक्स्टेंट काम्याब को हैं जो इलिगल एक्टिविटीज जो हैं यह काफी क्लेवर्ली खास करके न इन्होंने थर्ड पार्टी , फूर्थ पार्टी इस परकार से अपनी activities को इंजाम देते हैं और directly contact में नहीं आते हैं बहुत इक concealed manner में और disguise में इस परकार की illegal activities को एक्वीट कर रहे थे लेकिन पिछले 6-7 महिने से हम लगाता है इस परकार की जो गैंग्स हैं उनके खिलाब जो है वो अपना जो है वो अपरेशन एक्जिक्यूट कर रहे हैं और हमारी टीम ने अच्छी सफलता प्राप्ती है इसकी ज्यादा डिटेल्स में भी आपके साथ इसलिए शेर नहीं कर पा रहा हूं कि यह केस जो से हमारी सोसाइटी में जो हमको जन्रल फीडबाच जनता है कि नशे के कारोबार में और स्पेस्पिकली जो चिक्ता हिरोईन की जिस तरह दे तसकरी हमारे डिस्टिक्ट में हो रही थी उसमें काफी हद तक जो है वो कमी आई फेस्बुक पर पोलिस्टार हिमाचल का पेज लाइक करें और यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें